कोरोना वायरस के बाद Blackfungus सबसे खतरनाक और जानलेवा बीमारी बन चुका है। Blackfungus को म्यूकोरमाइकोसिस भी कहा जाता है। इसका संक्रमण आंखों में पाया जाता है। ये क्यों होता है और किनको हो रहा है और इनसे क्या-क्या एहतियात बरतनी है, इसके लक्षण क्या है, ये सब जानने के लिए इस वीडियो को अंत तक देखें। सबसे पहले ये जान लेते हैं म्यूकोरमाइकोसिस क्या करता है। इसका संक्रमण आंखों पर हमला करता है और यह इतना खतरनाक है कि कई बार मरीजों को बचाने के लिए उसके आंखें भी निकालनी पड़ी हैं। Blackfungus एक फंगल इन्फेक्शन है। अब ये जान लेते हैं कि ये किन लोगों को हो रहा है। डॉक्टर्स ने बताया है यह बीमारी अब तक एचआईवी कैंसर के ठीक हुए मरीज में पाया गया था। कोरोना के ये मामले में यह बहुत अधिक है। डॉक्टर ने बताया है शुगर को किसी भी हाल में बढ़ने नहीं देना है। अगर बढ़ता है तो तुरंत इंसुलिन या दवा के माध्यम से कम कर लेना चाहिए। पहले इस बीमारी का नाम जाइगोमाइकोसिस था। इसके विकसित होने के बाद इसका नाम Blackfungus या फिर म्यूकोरमाइकोसिस हो गया। Blackfungus यानी कि म्यूकोरमाइकोसिस आमतौर पर मिट्टी या फिर हवा में पहले से मौजूद होता है। आमतौर पर यह इन्फेक्शन नाक से शुरू होता है, जो धीमे-धीमे आंखों तक फैलता है और दिमाग में भी असर करता है। इसका इन्फेक्शन फैलते ही इलाज ज़रूरी है। अगर आपको नाक में सूजन या दर्द हो, आंखों से धुंधला दिखने लगे तो तुरंत डॉक्टर से इलाज करवाएं। म्यूकोरमाइकोसिस आंखों की पुतलियों के आसपास के इलाकों को लकवाग्रस्त कर देता है, जिससे आंख को घुमाने या हिलाने में दिक्कत होती है। ज़्यादा दिनों तक संक्रमण फैला तो आंखों की रोशनी भी जा सकती है। अगर इसका इलाज सही समय पर नहीं होता है तो दिक्कत बहुत ज़्यादा बढ़ सकती है, यहाँ तक कि मरीज की आंखें भी निकालनी पड़ सकती है। और सबसे महत्वपूर्ण बात कि इसके लक्षण क्या है। नाक से या थूक से काले रंग का डिस्चार्ज होना, आंख के पलक लगातार गिरना, आंख का मूवमेंट बंद हो जाना, चेहरे की हड्डियों में सूजन आ जाना। Blackfungus से उन लोगों को ज़्यादा खतरा है जिनको डायबिटीज़ है, जो दवा खाते हैं और जिनका इम्यून सिस्टम कमज़ोर है। Blackfungus उन लोगों को होने के कम चांसेस है जिसका इम्यून सिस्टम मजबूत है। Blackfungus यानी कि म्यूकोरमाइकोसिस आमतौर पर मिट्टी और हवा में मौजूद होता है। ऐसे में आपको ये करना चाहिए कि हमेशा आपको मास्क पहनना है, साफ़ सुथरा रखना है अपने शरीर को और हाथ हमेशा धोते रहना है और कोई भी खाना साफ़ सफाई से और धोकर खाना है। अगर किसी को Blackfungus हो जाता है तो डॉक्टर के पास जाएं, खुद डॉक्टर बनने की कोशिश ना करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।